आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी होने के लिए bachedani ka muh kb khulta h। ऐसे कई बार मेरे पास आपके कमेंट्स आते हैं, तो बच्चेदानी का मुख से और प्रेगनेंसी से क्या रिलेशन है, ऐसे क्या काम करता है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि बच्चेदानी होती क्या है। जिसमें बच्चा लगता है उसका एक मुख होता है जिसको मेडिकल लैंग्वेज में cervix बोलते हैं, जो बहुत ही छोटा सा माइनर सा होता है और बहुत ही पतला सा इसका मुख होता है। बच्चेदानी का इस मुख से ही पुरुष के जो स्पर्म होते हैं वो जाते हैं, यहाँ से वो गुजरते हैं। यह आप देखेंगे कि यहाँ से वो गुजरता है और जो स्पर्म होते हैं वो यहाँ से छोड़े जाते हैं, इसमें आगे नहीं जो इससे आगे हम नहीं छोड़ सकते। तो यहाँ से जो गुजरता हुआ अब उसको यहाँ पे फैलोपियन ट्यूब तक, जो ये फैलोपियन ट्यूब है यहाँ तक उसको पहुँचना होता है। इस फैलोपियन ट्यूब में के थोड़ा सामने अंडाशय होता है जहाँ से अंडे बनते हैं और वहाँ से वो अंडे निकलते हैं और फैलोपियन ट्यूब में आते हैं, जिसमें अंडे बनके जो अंडे हैं वो निकल के आते हैं और वो जो स्पर्म है, ये जो स्पर्म है यहाँ से जाते हैं, वो बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं। इस छोटे स्पर्म को यहाँ से ट्रैवल करते हुए जाना होता है और ये इतने बारीक होते हैं कि आपको, आपका जो पुरुष का फ्लूइड होता है उसमें ये दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि ये बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं। इनका एक सिर होता है, एक छोटी सी पूंछ होती है। एक सिंगल स्पर्म को आप अपनी आंखों से तो बिल्कुल भी नहीं देख सकते, उसको माइक्रोस्कोप से ही देखा जा, जा सकता है। तो मतलब वो इतने छोटे होते हैं, तो इसमें आप समझ जाओ कि जो बच्चेदानी का मुख होता है जिसको मेडिकल लैंग्वेज में cervix बोलते हैं, और इसमें से गुजरने के लिए इसको बच्चेदानी का मुंह को खुलने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बच्चेदानी का मुंह खुलने की कोई आवश्यकता नहीं है, वो इसमें से आराम से गुजर सकते हैं। जो ज़्यादातर यूट्यूब, यूट्यूबर्स बोलते हैं कि ऐसा है वैसा है, वो सारी चीज़ें गलत है। यह बहुत ही बारीक सा होता है और जब स्पर्म यहाँ से रिलीज़ किए जाते हैं तो बहुत सारे इधर उधर चले जाते हैं। कोई इस रास्ते से जाता है, कोई उस रास्ते से जाता है, कोई अंदर गुजर जाता है। तो ये दो कारण होते हैं, एक तो अंदर गुजरने में इसकी हेल्प करता है, इस, इससे जो बच्चेदानी का मुंह है या बच्चेदानी में जो कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं और ये जो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से जो स्पर्म है वो अंदर जा, उसको हेल्प करता है ऊपर जाने के लिए। स्पर्म होते हैं, पुरुष के जो स्पर्म होते हैं उनके स्पर्म में जो एक सिंगल स्पर्म की बात कर ले तो उसकी छोटी सी पूंछ होती है जिसमें माइक्रोकॉन्ड्रिया होता है। उस माइक्रोकॉन्ड्रिया में इतनी एनर्जी होती है कि वो खुद उसको आगे भेजने के लिए हेल्प करता है। इस तरह से वो आगे जाते रहते हैं। अब जो बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है, तो देखो आप सोच रहे होंगे कि period आता है तो बच्चेदानी का मुंह खुलता है, तब बच्चेदानी का मुंह खुलता है, तो ऐसा नहीं है।
लास्ट टाइम आपको अगर प्रेगनेंसी नहीं रुकी है तब वो जो ये जो दीवार होती है, ये दीवार टूट के बाहर आ जाती है और वो period के फॉर्म में आती है, ब्लीडिंग के फॉर्म में आती है। तो बच्चेदानी का मुंह खुलना ये डिपेंडेंट नहीं होता है, बस ये डिपेंडेंट होता है प्रेगनेंसी का जो वो अंडा कब बाहर आ रहा है, क्योंकि स्पर्म जो होते हैं वो दो से पाँच एम एल में लगभग बीस से चालीस मिलियन होते हैं। इसमें जो स्पर्म होते हैं वो काफ़ी हाई स्पीड वाले होते हैं और कुछ जो होते हैं वो बहुत ही लो होते हैं, ख़राब होते हैं, या फिर किसी को, किसी की पूंछ खराब होती है। इसमें जो सबसे शक्तिशाली एक वन मिलियन के जो अच्छे स्पर्म होते हैं वो फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचने के लिए सक्षम होते हैं और उसमें हमने संबंध बना लिए और ये जो स्पर्म होते हैं एक घंटे के अंदर अगर फैलोपियन ट्यूब तक पहुंच जाए और वहां पे उनको अंडा मिल जाए तो वहां प्रेगनेंसी होगी। अंडा नहीं मिलेगा तो प्रेगनेंसी नहीं होगी, नहीं होगी। अब ये डिपेंडेंसी ये होती है कि महिला का अंडा कब बनता है। तो जो महिला की साइकिल होती है वो डिपेंड करती है। कई महिलाएं की साइकिल 28 दिन की होती है, पर किसी की 35 दिन की होती है, किसी की 21 दिन की होती है, कोई भी 22 दिन में आ, किसी की 22 दिन में आ जाती है, कोई 23, 24, 25, 26, 27, 28 और कोई तो 30-32 दिन में आ जाती है। ये सारी चीज़ें जो डेट होते हैं वो नॉर्मल होती है। तो महिला को यह पहचानना ज़रूरी है कि आपकी जो साइकिल है वो कितने दिन में आ रही है। इसको लगभग तीन महीने तक आपको मिनिमम ये काउंट करना है कि आपकी जो ब्लीडिंग है वो स्टार्ट हुई तो अगली ब्लीडिंग कब से स्टार्ट होगी। ऐसे तीन महीने तक आपको करना है। आपको ये कैलेंडर में मार्क करना है कि आपको, और ये चीज़ आइडेंटिफाई करना है कि आपकी साइकिल है वो period साइकिल क्या चल रही है। इससे लगभग आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी तीस दिन की है, इकतीस दिन की है, सत्ताईस दिन की है, अट्ठाईस दिन की है। इसमें से फिर मैंने बताया कि आपको कैलकुलेशन कैसे करोगे। तो देखो, आपकी जो अगली आपकी डेट होती है, मान ले किसी महिला की तीस दिन की period साइकिल है तो अगली आज स्टार्ट हुई है, तो वो तीस में से अगली उसको तारीख पता होगा कि किस तारीख को उसकी period साइकिल आने वाली है। उस थर्टी में से उसने फोर्टीन माइनस करना है, यानी तीस में से चौदह माइनस करना है, तो कितने आएंगे, सोलह। सिक्सटीन आएंगे तो सिक्सटीनवें दिन हो सकता है अंडा बाहर निकले, पर ये साइकिल आगे पीछे चेंज होती रहती है। तो इस चक्कर में हम दो दिन आगे लेते हैं और दो दिन पीछे लेते हैं, क्योंकि हमको एग्जैक्टली पता नहीं है ना अंडा किस दिन रिलीज होगा। तो इसीलिए हम जो हमारी ओव्यूलेशन की डेट होती है उसके दो दिन पहले और दो दिन बाद में संबंध बनाते हैं। तो इसमें क्या होता है, सोलह के दो दिन पहले यानी चौदह, पंद्रह, सोलह, और फिर सोलह के तीन, दो तीन बाद मतलब सत्रह, अठारह, उन्नीस।
तो ये चीज़ आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है। इसका डेडिकेटेड वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है। ये अंडा कैसे रिलीज होता है, कैसे काम करता है, अगर स्पर्म यहाँ मिल जाता है तो यानी अंडा और जो स्पर्म मिल जाते हैं तो वो एक जाइगोट बनाते हैं। लेकिन अभी भी यहाँ पे प्रेगनेंसी कंफर्म नहीं होती है, क्योंकि जब तक वो इम्प्लांट नहीं होती है, फैलोपियन ट्यूब से निकल के एंडोमेट्रियम की लाइनिंग पर आके नहीं चिपकती, तब तक वहाँ पे प्रेगनेंसी कंफर्म नहीं होती है। और इस जो प्रोसेस है उसको मिनिमम पाँच से छः दिन लग जाते हैं। वहाँ पर जब वो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग पे आके चिपकता है, एंडोमेट्रियम में एक गड्ढा सा बना लेता है, उस प्रक्रिया को इम्प्लांटेशन कहते हैं। और जब आपको इम्प्लांटेशन होता है तब माने जाते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी हो गई है। अब ये इम्प्लांटेशन इम्प्लांटेशन जब होता है उसको भी समय लगता है, उसको भी पाँच से पाँच से सॉरी चार से पाँच दिनों का समय लगता है। इस इम्प्लांटेशन को यानी ये फैलोपियन ट्यूब से निकल के एंडोमेट्रियम की लाइनिंग पर आके चिपकने के लिए अगर देखा जाए तो 10 से ग्यारह दस से ग्यारहवें दिन का समय लग जाता है। बच्चेदानी का मुंह खुलने से और ना खुलने से इस इस चीज़ का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है? तो देखो नॉर्मली बच्चेदानी का मुंह खुलता ही नहीं है। वो खुलता कब है? जब प्रेगनेंसी हो जाती है और बच्चे का जो बाहर आने का टाइम हो जाता है उस टाइम बच्चेदानी का मुंह खुलता है, यानी डिलीवरी का जो टाइम होता है उस टाइम बच्चे बच्चेदानी का मुंह खुलता है। ये नॉर्मली अभी जो होती है वह 0.5 सेंटीमीटर की होती है, यानी आधा सेंटीमीटर ही इसका रास्ता होता है। और ये बच्चेदानी खुल के 10 सेंटीमीटर तक खुल जाती है। पर ये कब खुलती है? जब प्रेगनेंसी होती है, डिलीवरी का टाइम आ जाता है, उस टाइम ये खुलती है। उस टाइम क्या होता है, बहुत ज़्यादा तेज दर्द होता है, मरोड़ियाँ स्टार्ट हो जाती है, पेट में दर्द स्टार्ट हो जाता है, तब बच्चेदानी का मुंह खुलता है। और वो किसके लिए जिम्मेदार होता है? इस खुलने के लिए हमारे ब्रेन में एक हार्मोन होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, वो ये सब चीज़ें करवाता है। तो आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि बताई गई ये साइंटिफिकली प्रूफ हो गया है कि बच्चेदानी का मुंह कब खुलता है, जब प्रेगनेंसी होने प्रेगनेंसी का बच्चे का टाइम आ गया है उस टाइम पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए।